दोस्तों अब आप YouTube पर वीडियो को अपलोड करेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पर एक न्यू सेटिंग देखने को मिलेगी altered content का। तो दोस्तों ये altered content क्या है और इसका मतलब क्या है, और दोस्तों आपको यहाँ पर इस ऑप्शन को यहाँ येस करना है या नो, आपको सब कुछ पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखना जिससे आपको समझ में आ जाए। तो दोस्तों जो ये न्यू सेटिंग जो है altered content, इसका मतलब दोस्तों ये है कि अगर आप वीडियो बनाते हैं और अगर आप अपनी वीडियो में एआई से रिलेटेड कुछ भी अगर यूज़ करते हैं, जैसे कि एआई जनरेटेड वॉइस डालते हैं, एआई के थ्रू किसी का भी फेस चेंज करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो आपको यहाँ पर येस करना है। दोस्तों अगर आप अपनी वीडियो में एआई से जरिए कुछ भी करें हैं तो जैसे कि दोस्तों यहाँ व्यू एग्जाम्पल पर क्लिक करता हूँ तो आपको डिटेल बता देगा दोस्तों कि आपको कहाँ कहाँ पर येस करना है और कहाँ कहाँ पर नो करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है कि अगर आपने रिप्लेस किया है किसी के फेस को तो आपको altered content को येस करना है, और अगर आपने ऑडियो को चेंज करा या फिर आपने कुछ भी करा है तो दोस्तों आपको altered content में यहाँ पर येस करना होगा। दोस्तों यहाँ पर और भी एग्जाम्पल आपको दिया हुआ पूरा डिटेल में यहाँ लिखा हुआ है कि आपको कब डिस्क्लोज करना है और कब नहीं करना है। डिस्क्लोज करने का मतलब दोस्तों ये कि आपको येस कर देना है। अगर दोस्तों आपने वॉइस चेंज करा है, म्यूजिक चेंज करा है, फेस चेंज करा है या कुछ भी करा है एआई के जरिए तो आपको करना होगा। इसको डिस्क्लोज करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसे येस नहीं करते, बार बार इसको डिस्क्लोज नहीं करते अपने कंटेंट में, और अगर आप एआई से रिलेटेड कुछ भी है और अगर YouTube को पता चल जाता है तो यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है कि YouTube आपके चैनल को टर्मिनेट भी कर सकता है या आपको स्ट्राइक भी आ सकता है। तो आपको altered content सेटिंग को डिस्क्लोज करना बहुत ज़रूरी है। तो आपको यहाँ पर येस तब करना है जब आप एआई से रिलेटेड अपनी वीडियो में कुछ भी करो। तो दोस्तों आपको समझ आ गया होगा। तो अगर कुछ भी सीखने मिला हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आपके इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आता रहता हूँ।